Hey guys, welcome to my channel ABROCKZZ Team. Then यहाँ पर एक मैच हो रहा है TUC vs Godoy Cruz के बीच अर्जेंटीनियन लीग का। तो बात करें, ये भी मैच इतना बेटर नहीं है, दोनों पाँच बजे के मैच बकवास हैं, बट ये थोड़ा सा उससे ठीक है। तो बात करें, मेरा TELEGRAM CHANNEL लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, जाओ फटाफट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पर करो क्लिक एंड ज्वाइन हो जाओ। और गाइस, हम इस वीडियो के अंदर किसी भी तरह की चीज़ को प्रोत्साहित नहीं कर रहे, ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा सेफ और नॉलेजेबल है। सो बढ़ते हैं आगे, बात करें इस मैच की, then TUC and Godoy Cruz. तो यहाँ पर मैं फेवर की अगर बात करूँ तो TUC के प्लेयर भी उतने मेन हैं जितने कि GZC के हैं। सो डबल साइड ये भी मैच रहेगा। तो सबसे पहले बात करें एम कॉर्नल की। देखो ये एम कॉर्नल का क्या है ना कि एम कॉर्नल चलता है और एम कॉर्नल TUC का सबसे मेन स्ट्राइकर है। बीच में जब फ्लॉप हो भी रहा था तो वो दिक्कत नहीं थी, ठीक है, अपना प्लेयर हर इस बंदे को आप लोगे ही लोगे। एंड आगे से अगर बात करें देन यहाँ पर एस रॉड्रिग्यूस की, तो एस रॉड्रिग्यूस और GZC का टी एलेंडे, आप इन तीनों खिलाड़ियों को नहीं छोड़ सकते। भले नीचे से मार्शलो खेले, भले सी मनेंडिस खेले, भले कोई भी खेले, वो नहीं दिक्कत आएगी, क्योंकि यहाँ पर दिक्कत आपको सिर्फ एक खिलाड़ी दे सकता है जिसका नाम है टी कोनेची। अब आप बोलोगे इसको कैसे ले भाई, क्योंकि टी कोनेची ने लास्ट मैच के अंदर प्लेइंग इलेवन में एक गोल एक असिस्ट किया था, उसको लेना है तो आपका एस रॉड्रिगोज उस मैच में आपको छोड़ना पड़ेगा। बट ये बहुत ज़्यादा रिस्की है और टी एलेंडे को भी छोड़ना बहुत ज़्यादा रिस्की है, क्योंकि लास्ट मैच में जब टी एलेंडे खेल रहा था तब प्लेइंग इलेवन में तो था बट गोल नहीं किया, बट इसका कुछ अनएक्सपेक्टेड हिस्सा हो गया था टी कोनेची का, मतलब दो गो एक गोल एक असिस्ट मुश्किल थी। तो अगर आपने कोनेची को लेना है तो उसको लेने के चक्कर में आपको रॉड्रिगोज ही निकालना पड़ेगा, और तो बाकी प्लेयर मेरी समझ से बाहर है। मिडफील्डिंग की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर जे परेरा को तो आप वहाँ पे हंड्रेड परसेंट लोगे। उसके बाद ये जो आप प्लेयर देख रहे हो ना, बोटिस्टा हो गया, ए सेंचेज हो गया, तो ये दोनों तो ऐसे ही हैं, ठीक है। उसको अगर आप छोड़ते भी हो तो दिक्कत नहीं, बट जे परेरा मेन है, इसको लेना हो ले लेना, लेकिन जे परेरा को छोड़ना नहीं। एंड एच लोपेज, ये तो आपको पता ही है, हर्नन लोपेज इज़ अ, मतलब मैं क्या बोलूँ, एक्सपीरियंस मिडफील्डिंग का जो इसको इस टीम की तरफ से है वो आई थिंक दूसरे मिडफील्डर्स को नहीं होगा। और जी एब्रेगो की अगर बात करें तो I am going with Abrego also. So हमारे प्लेयर यहाँ पे डन हो जाते हैं। बात करें अगर हम यहाँ पर गोल कीपिंग सॉरी डिफेंडिंग की, तो डिफेंडिंग के अंदर पी बेरियस, एल आर के, ये दोनों मेन प्लेयर हैं, ठीक है। ये दोनों आपके जो डिफेंडर हैं ये मोस्ट मेन है, ठीक है, P Barrios and L R K, because R K शुरू शुरू में फोर्थ डिफेंडर हुआ करता था तो उसने खूब धूम मचाई है, और अभी जो फोर्थ डिफेंडिंग कर रहा है वो है एंड्रस मेली। अभी तो मैं आपको कहूँगा कि एंड्रस मेली की जगह आप क्या कीजिए, ब्रियन को ट्राई कीजिए अगर खेलता है। उसके बाद जो एक आपका डिफेंडर बचा है तो उसको एम, एक प्लेयर है एम ओरिहोला, इसके साथ जाइए ना। आगे से गोल कीपिंग की अगर मैं बात करूँ तो गोल कीपिंग में मार्चियोरी, टीम मार्चियोरी को मैं जानता तो खास हूँ नहीं, बिकॉज अर्जेंटीनियन लीग की TUC team के ज़्यादा मैचेस अभी तक कवर नहीं किए। डे मैचेस होते हैं ना, अर्ली मॉर्निंग मैच होते हैं ना, तो दिक्कत हो जाती है। एंड बात करें कैप्टन की तो देखिए पता नहीं किस बेस पे लोग हर्नान लोपेज को कैप्टन रख रहे हैं, समझ से बाहर है मेरी तो। मेरा कैप्टन तो देखिए एक ही होगा, टी एल एंडे। वाइस कैप्टन अभी के लिए एस रॉड्रिगुज, अगर रॉड्रिगुज ना खेला या फिर अगर ऑपोजिशन सॉरी या फिर इनकी टीम का एक खिलाड़ी जिसका मैं नाम ले रहा था, क्या नाम था उसका, टी कोनेची करके, हाँ, तो उसको रखूँगा अगर टी कोनेची खेलेगा। बट अभी के लिए मेरा कैप्टन तो कन्फर्म है, वाइस कैप्टन मैं थोड़ा डिसाइड करूँगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।